Hello दोस्तों, नमस्कार। Make it easy skills online teaching platform for ITI में आप सभी का स्वागत है। बच्चों एक अपडेट के साथ, बच्चों ये इंफॉर्मेशन जो है इंडियन रेलवे के रिगार्डिंग है। बच्चों इंटीग्रल कोच फैक्ट्री चेन्नई ने बच्चों वैकेंसी निकाली है, या मैं कहूं कि अप्रेंटिस भर्ती जो है वो निकाली है। अप्रेंटिस आईटीआई जो आपके होते हैं, जिन्होंने आईटीआई विभिन्न ट्रेडों के माध्यम से किया है, उनके लिए जो बच्चों अप्रेंटिस निकाली गई है। तो बच्चों इस पूरे एडवर्टाइजमेंट को डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे पहले थोड़ी सी जानकारी बच्चों, क्योंकि बच्चों को बहुत ज़्यादा जो है वेट कर रहे हैं सभी लोग बच्चों, क्योंकि और उम्मीद भी है, और उम्मीद भी है, और हो सकता है बच्चों कि 2023 का जो ये साल है बच्चों की आपकी उम्मीद पर जो है वो सबकी उम्मीदों पर खरा उतरे। क्योंकि बच्चों अगर मैं बात करूं तो एएलपी एक बहुत बड़ा रिक्रूटमेंट इंडियन रेलवे निकालता है। इसके अलावा बच्चों ग्रुप डी का भी रिक्रूटमेंट जो है इंडियन रेलवे निकालता है। तो बच्चों अगर इंडियन रेलवे अगर इस साल दिसंबर से पहले अगर ये रिक्रूटमेंट निकाल देता है तो बच्चों मैं ये कह सकता हूं कि आईटीआई के लिए, आईटीआई के लिए 2023 से अच्छा साल कोई भी आज तक नहीं हुआ होगा। इतनी बम्पर वैकेंसी जो है किसी साल नहीं निकली होगी। और सबसे अच्छी बात आईटीआई को लेकर बच्चों ये है कि अगर आपने देखा होगा तो इंडियन रेलवे ने एक नोटिफिकेशन जारी किया था कि ग्रुप डी का जो एग्जाम होगा उसमें केवल आईटीआई वाले ही अपीयर होंगे। ग्रुप डी का एग्जाम जो है उसमें पहले ओपन किया जाता था, पहले ओपन कोई भी उसको भर सकता था, टेंथ ट्वेल्थ, और जब ये ओपन कर दिया तो, तो बच्चों उसमें डिग्री, डिप्लोमा और भी बच्चों कोई आ, आ, कोर्सेज वाले जो हैं इस आ, ग्रुप डी में जो है घुस जाते थे। और वहां पर जब उनका सिलेक्शन हो जाता था तो जब वो फील्ड में आते थे तो बच्चों वो वहां पर सरवाइव नहीं कर पाते, क्योंकि बच्चों ग्रुप डी अगर मैं बात करूं, ग्रुप डी जो है वो रेलवे, इंडियन रेलवे की जान है। ग्रुप डी जो होते हैं आप लोगों के, चाहे आपका सिग्नल ट्रैफिकिंग या फिर आपका मेंटेनेंस का काम हो या फिर आपके ट्रैक का जो है देखना हो, तो बहुत सारी जितने जितनी भी बच्चों जो जमीनी तौर पर काम करते हैं इंडियन रेलवे में, वो बच्चों आपके कौन है, ग्रुप डी वाले हैं। तो ग्रुप डी के लिए बच्चों बहुत स्किल्स होना चाहिए आदमी को, बहुत स्किल्स यूजना होता है। ये ड्यूटी ऐसी है बच्चों जैसी आपकी आ, आप मैं, मैं कह सकता हूं कि एक पुलिस, एक जवान की जो ड्यूटी होती है, चाहे धूप है, बारिश है, ठंड है, कैसा ही भी मौसम है, लेकिन अपनी ड्यूटी जो है, अपनी ड्यूटी जो है उसको करने जाना ही है।
तो बच्चों इसीलिए इसीलिए इंडियन रेलवे ने बच्चों अब ग्रुप डी का जो एग्जाम है, जिससे कि आपने देखा होगा कोरोना काल के दौरान वो ओपन कर दिया था सबके लिए, अब बच्चों वो केवल आईटीआई वाले ही उस एग्जाम को भर पाएंगे। तो आईटीआई वालों के लिए अगर ग्रुप डी का एग्जाम भी निकलता है, एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी आपके सामने आ जाती है। और उम्मीद की जा रही है बच्चों कि एएलपी, क्योंकि एएलपी बहुत बड़ी जो है आ, आ, एक भर्ती लेके आता है इंडियन रेलवे, और जैसा कि बच्चों आप सभी को पता है कि इंडियन रेलवे सबसे ज्यादा एम्प्लॉयमेंट देता है सर्विस। तो इसी सिलसिले में बच्चों, इसी सिलसिले में इसमें हम नया अपडेट भी आएगी कि कब तक जो है कुछ नया अपडेट के इंडियन रेलवे के नए नोटिफिकेशन, इंडियन रेलवे में ऐसा आ, क्या कोई चल कुछ चल रहा है, या क्या भर्ती कब तक आएगी, क्योंकि भर्ती तो बच्चों आनी है, भर्ती तो आपकी आनी ही है, भर्ती तो आनी, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन कब तक जो है ये रिक्रूटमेंट निकलता है, कब तक ये रिक्रूटमेंट, ये इंपॉर्टेंट चीज है। तो बच्चों थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं, थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं बच्चों। इंटीग्रल कोच फैक्ट्री जो कि आपकी चेन्नई में है, उसमें बच्चों एक अप्रेंटिस निकाली है अंडर अप्रेंटिस एक्ट 1961, ये नोटिफिकेशन जो है बच्चों जारी करा है। इसके अलावा देखो बच्चों, अगर मैं बात करूं तो बच्चों इस अप्रेंटिस के लिए, इस अप्रेंटिस के लिए बच्चों आ, जो फॉर्म मांगे गए हैं ऑनलाइन फॉर्म, उसकी ओपनिंग डेट जो है 31 मई 2023 है बच्चों, और 30 जून जो है वो लास्ट डेट है। इसके अलावा हम देख लेते हैं बच्चों वैकेंसी का जो है रोस्टर देख लेते हैं हम एक बार कि किन किन ट्रेडों के लिए, क्योंकि मैं आपको पहले ही बता चुका हूं कि आईटीआई ट्रेड के लिए वैकेंसी निकाली है। और बच्चों इंडियन रेलवे सभी का सपना होता है बच्चों इंडियन रेलवे में जॉब करना आईटीआई लेवल पे, और अप्रेंटिस अगर आप देखें तो अप्रेंटिस का एक बहुत बड़ा फायदा जो है मिलता है। अगर आप इंडियन रेलवे से अप्रेंटिस करते हैं तो उसका फायदा बच्चों आपको मिलता ही है। कोई अलग अलग जोन का अलग अलग रिक्रूटमेंट जब होता है तो आपने देखा होगा कि जिस आ, अगर आ, वो अगर रिक्रूटमेंट कभी निकालता है जोन वाइज अलग अलग छोटे छोटे रिक्रूटमेंट निकालता है तो प्रेफरेंस देता है जिन्होंने है उनके यहां से अप्रेंटिस की है, वहां के वर्क कल्चर को जिन्होंने जाना। बच्चों एक साल की ट्रेनिंग आपकी बहुत बड़ी बात होती है, मतलब उनको दोबारा ट्रेन नहीं करना पड़ेगा। तो इसीलिए बच्चों, इसीलिए जो है इंडियन रेलवे जो है समय समय पर जो है वो आ, अपना अप्रेंटिस जो है वो निकालता रहता है। तो मैं ट्रेड बता देता हूं बच्चों किस किस ट्रेड में जो है ये वैकेंसी निकाली गई है, ये अप्रेंटिस निकाली गई है। Carpenter, electrician, fitter, machinist, painter, welder, radiology, pathology, ठीक। इसके अलावा बच्चों आपकी जो टोटल की अगर मैं बात करूं तो टोटल की अगर मैं बात करूं तो टोटल बच्चों 530 आ, आ, जो है ये अप्रेंटिस के लिए वैकेंसी है, ठीक। और कैसे बच्चों, कैसे candidate with qualification engineering degree diploma and the course completed are not eligible, साफ साफ लिख दिया बच्चों कि अगर इससे ऊपर के हैं तो आप एलिजिबल नहीं है।
This notification is purely for giving apprentice training. In case of clarification candidate में कॉन्टैक्ट नंबर भी दिया गया है, आपको अगर कोई क्वेरीज है तो कॉन्टैक्ट भी दिया गया है बच्चों। इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो अगर एजुकेशन क्वालिफिकेशंस की अगर मैं बात करूं बच्चों तो क्या-क्या मांगा गया है, तो एलिजिबिलिटी कंडीशंस की अगर मैं बात करूं तो मिनिमम 15 और maximum 15। Age of the candidate will be recon, as a reckoned as a 30 जून 2023 को जो है वो आपकी जो मैक्सिमम एज है वो आपकी 24 साल होनी चाहिए और मिनिमम आपकी 15 साल होनी चाहिए बच्चों। क्लियर हो गया? तो ये एक, और इसके अलावा बच्चों आ, आ, कैटेगरी के लिए जो होती है वो गवर्नमेंट के नॉर्म्स उनमें छूट होती है, जैसा कि 3 और 5 आपका ओबीसी है तो 3 और एससी एसटी है तो 5 साल का होता है। फिटर के लिए क्या है बच्चों, टेंथ होना चाहिए, टेंथ में कम से कम आपके 50% मार्क्स होना चाहिए, with science maths under 10 plus two system it's equivalent. इसके अलावा आप आईटीआई होना चाहिए बच्चों, ITI national council of NCVT और एससीवीटी, यहाँ पर ये चीज खत्म कर दिया बच्चों, एनसीवीटी वाले भी अप्लाई कर सकते हैं और एससीवीटी वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। इसी तरह बच्चों सेम जो है वो और ट्रेडों के लिए भी एजुकेशन क्वालिफिकेशन है। कुछ सीटें बच्चों फ्रेशर्स के लिए भी मांगा गया है, और फ्रेशर की अगर मैं बात करूं तो फ्रेशर में टेंथ और ट्वेल्थ वाले आ जाते हैं। तो बच्चों अगर आप टेंथ और ट्वेल्थ किया है, आपने टेंथ किया है या ट्वेल्थ किया है और आप इंडियन रेलवे में जो है अप्रेंटिस करना चाहते हैं तो बच्चों आपके लिए भी मौका है। तो फिटर इलेक्ट्रिशियन मशीनिस्ट की, आ, के लिए बच्चों में should have passed tenth class with 50% aggregate आपके पास होना चाहिए, ठीक, and maths under 10 plus two system. इसके अलावा कारपेंटर पेंटर के लिए बच्चों आ, आ, आपके पास 10वीं पास होना चाहिए कुल, लेकिन फिटर इलेक्ट्रिशियन मशीनिस्ट में आपको के पास साइंस और मैथ्स जो है वो सब्जेक्ट होने चाहिए। वेल्डर के लिए बच्चों ऐसा कुछ नहीं दिया गया है। तो ये था बच्चों। तो इसके अलावा अगर मैं स्टिपेंड की बात करूं, जो आपको मेहनताना मिलता है उस दौरान, स्टिपेंड जब, जब आप करते हैं तो उस दौरान आपका एक्सपेंस जो है वो आ, आपका भारत सरकार, इंडियन रेलवे, मतलब दोनों मिलकर जो है वो देते हैं आप लोगों को। तो फ्रेशर की बात करूं, और फ्रेशर में आपका मैंने कहा टेंथ और ट्वेल्थ आएंगे जिनके आईटीआई नहीं किया है, तो अगर आप टेंथ पास है तो 6000 आपको मिलेगा। फ्रेशर है और क्लास ट्वेल्थ आपने किया है तो आपका 7000 मिलेगा, और आईटीआई स्टूडेंट है तो आपको 7000 आपको मिलेगा बच्चों, ठीक। During the second year of apprentice training, 2 साल की ट्रेनिंग होगी बच्चों। During the second year of the apprentice training there shall be increase in 10% in the prescribe minimum. दूसरे साल जो है वो आपका जो है वो 15-10% का जो है इंक्रीमेंट हो जाएगा, and further 50% increase in the prescribe minimum estimate amount during the third year. 3 साल का बच्चों, 3 साल जो है यहाँ अप्रेंटिस जो है वो आपको दे रहा है। तो उसी कंडीशन में पहले साल जो है दूसरे साल 10% इंक्रीज कर रहा है और, आ, त-, तीसरे साल जो है 15% इंक्रीज कर रहा है। तो बच्चों 3 साल आपका बहुत ज़्यादा होता है। अगर 3 साल अप्रेंटिस अगर हो गई यहाँ से तो एक बहुत, इसके अलावा आ, आ, ये लिंक दिया गया है बच्चों, लिंक दिया गया है इस लिंक पर, इस लिंक पर और ये जो नोटिफिकेशन है ये मैं आपको हमारे जो टेलीग्राम चैनल है make it easy skills ITI, make it easy skills ITI में बच्चों ये मैं नोटिफिकेशन डाल दूंगा, वहां से मैं कॉपी जो, आ, जो आपका ये लिंक है ये आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इसके अलावा यहाँ पर आप जो है ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो उस लिंक में। इसके अलावा बच्चों आपको जो है अप्रेंटिस वाले पोर्टल में जो है, जैसा कि हम बार बार कहते हैं, वहां पर आपको जो है आ, रजिस्ट्रेशन करना बहुत जरूरी है। जैसा कि मैं बोलता हूं कि अप्रेंटिस वाले पोर्टल में रजिस्ट्रेशन करना जरूरी है, वहां से जो रजिस्ट्रेशन मिलता है उसका जो है आप यहां पर यूज करते हो। तो बच्चों मोड ऑफ कम्युनिकेशन कैसे होगा, एसएमएस और ईमेल के माध्यम से जो है रेलवे आपको कम्युनिकेट करेगा, ठीक। तो मोड ऑफ एंगेजमेंट मतलब the merit list will based on the marks obtained in the class tenth. Class tenth की मार्क्स पर जो है वो यहाँ पर मेरिट बनेगी। तो एक चीज यहाँ पर क्लियर होगा, कोई एग्जाम नहीं होगा, क्लास टेंथ की जो मेरिट होगी उसके बेसिस पे आपका सिलेक्शन होगा। क्लियर हो गया। इसके अलावा यही बच्चों इंपॉर्टेंट चीजें यही है। आ, तो ये जो है निकाला है बच्चों इंडियन रेलवे ने। तो बच्चों अगर आप चाहते हो इंडियन रेलवे से आ, अगर अप्रेंटिस, और बहुत अच्छा मौका है, तो आप लोग जो है इससे अप्रेंटिस कर सकते हैं इंटीग्रल कोच फैक्ट्री चेन्नई। तो ठीक है बच्चों, ओके थैंक यू। जल्दी बच्चों नई किसी नई इंफॉर्मेशन नई नोटिफिकेशन के साथ जो है मिलेंगे। Okay thank you.